प्रिय मित्रों, आप में से बहुत सारे लोग Osho जी के जीवन के बारे में जानना चाहते हैं। Osho एक अद्भुत और औरों से अलग इंसान थे। Osho जी को कई नामों से जाना जाता है, जैसे भगवान श्री रजनीश, आचार्य रजनीश और रजनीश के नाम से भी जाना जाता है। असल में उनका नाम चंद्र मोहन जैन था। वे एक भारतीय तांत्रिक और रजनीश अभियान के नेता थे। अपने जीवनकाल में उन्हें एक विवादास्पद रहस्यवादी गुरु और आध्यात्मिक शिक्षक माना गया था। 1960 में उन्होंने सार्वजनिक वक्ता के रूप में पूरे भारत का भ्रमण किया था और महात्मा गांधी और हिंदू धर्म ऑर्थोडॉक्सी के वे मुख्य आलोचक भी थे। मानवीय कामुकता पर भी वे सार्वजनिक जगहों पर अपने विचार व्यक्त करते थे, इसीलिए अक्सर उन्हें सेक्स गुरु के नाम से भी जाना जाता था। भारत में उनकी ये छवि काफी प्रसिद्ध थी, लेकिन बाद में फिर इंटरनेशनल प्रेस में लोगों ने उनके इस स्वभाव को अपनाया और उनका सम्मान किया। एक बार Osho के जन्म के समय उनके माता-पिता को उनके एक ज्योतिष ने कहा था कि ये बालक सात वर्ष से अधिक जीवित रह गया तो वो उसकी जन्म कुंडली बनाएंगे, क्योंकि उनके अनुसार Osho सात वर्ष से अधिक जीवित नहीं रह सकते थे और यदि जीवित रहते हैं तो हर सात वर्ष में उनको मौत का सामना करना पड़ेगा। इसलिए उनके माता-पिता हमेशा उनकी चिंता करते रहते थे। इसी कारण जब वो चौदह वर्ष के हुए थे तब वो एक मंदिर में जाकर मौत का इंतजार करने लगे। सात दिनों तक एक वक्त का खाना खाकर मौत का इंतजार किया, लेकिन उनका एक बाल भी बांका नहीं हुआ था। उन्नीस सौ तिरपन में इक्कीस वर्ष की आयु में Osho को मौलश्री वृक्ष के नीचे आत्मज्ञान अर्थात प्रबोध प्राप्त हुआ। उन्होंने सागर विश्वविद्यालय से दर्शन में ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री ली। उसके बाद वो रामपुर संस्कृत कॉलेज और जबलपुर विश्वविद्यालय में दर्शन शास्त्र पढ़ाने लगे। इसी दौरान उन्होंने पूरे देश का भ्रमण किया और गांधी व समाजवाद पर भाषण दिया। उन्नीस सौ बासठ में उनका पहला ध्यान शिविर आयोजित हुआ। दो वर्ष बाद उन्होंने अपनी नौकरी छोड़ दी और ध्यान के मार्ग पर चल पड़े। Osho ने हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, सूफी, जैन आदि कई धर्मों पर प्रवचन दिया था और वो अक्सर यीशु, मीरा, नानक, कबीर, गौतम बुद्ध, दादू, रविंद्रनाथ टैगोर जैसे कई महापुरुषों के रहस्यों के बारे में प्रवचन देते थे। उन्नीस सौ सत्तर में रजनीश ने ज्यादातर समय मुंबई में अपने शुरुआती अनुयायियों के साथ व्यतीत किया था, जो नव सन्यासी के नाम से जाने जाते थे। इस समय में वे ज्यादातर आध्यात्मिक ज्ञान ही देते थे और दुनिया भर के लोग उन्हें रहस्यवादी, दर्शनशास्त्री, धार्मिक गुरु और ऐसे बहुत से नामों से बुलाते थे। उन्नीस सौ चौहत्तर में Osho जी पुणे में स्थापित हुए, जहां उन्होंने अपने फाउंडेशन और आश्रम की स्थापना की ताकि वे वहां भारतीय और विदेशी दोनों अनुयायियों को अनुग्रह प्रदान कर सके। उन्नीस सौ सत्तर के अंत में मोरारजी देसाई की जनता पार्टी और उनके अभियान के बीच हुआ विवाद आश्रम के विकास में रुकावट बना। फिर उन्नीस सौ इक्यासी में वे अमेरिका में अपने कार्यों और गतिविधियों पर ज्यादा ध्यान देने लगे और रजनीश फिर से ओरेगॉन के वास्को काउंटी के रजनीशपुरम में अपनी गतिविधियां करने लगे।
Osho उन्नीस सौ अट्ठावन में जबलपुर यूनिवर्सिटी में दर्शन शास्त्र के लेक्चरर बने और बाद में 1960 में उन्हें प्रोफेसर के पद पर प्रमोट कर दिया गया। अपने शिक्षक होने के साथ साथ वे पूरे भारत के राज्यों में आचार्य रजनीश के रूप में जाकर अपने आध्यात्मिक भाषण दिया करते थे। उन्होंने समाजवाद का विरोध किया और महसूस किया कि भारत मात्र पूंजीवाद, विज्ञान, प्रौद्योगिकी और जन नियंत्रण के माध्यम से ही समृद्ध हो सकता है। उन्होंने अपने भाषणों में कई प्रकार के मुद्दों को उठाया, जैसे उन्होंने रूढ़िवादी भारतीय धर्म और अनुष्ठानों की आलोचना की और कहा सेक्स आध्यात्मिक विकास को प्राप्त करने की दिशा में पहला कदम है। इस भाषण के कारण उनकी बहुत आलोचना हुई, पर इसकी वजह से उन्होंने और भी लोगों को अपने विचारों की ओर आकर्षित किया। उसके बाद आमिर व्यक्ति उनसे आध्यात्मिक विकास पर विचार करने के लिए आने लगे और उन्होंने बहुत दान भी किया और साथ ही उनके इस कार्य में भी वृद्धि हुई। उन्नीस सौ बासठ में वे तीन से दस दिनों के ध्यान शिविर लेने लगे और जल्द ही ध्यान केंद्रित करना उनकी शिक्षाओं में जाना जाने लगा। Osho ने हर एक पाखंड पर चोट की। संन्यास की अवधारणा को उन्होंने भारत की विश्व को अनुपम then बताते हुए संन्यास के नाम पर भगवा कपड़े पहनने वाले पाखंडियों को खूब लताड़ा। Osho ने सम्यक संन्यास को पुनरुज्जीवित किया है। Osho ने पुनः उसे बुद्ध का ध्यान, कृष्ण की बांसुरी, मीरा के घुंघरू और कबीर की मस्ती दी है। संन्यास पहले कभी भी इतना समृद्ध न था जितना आज Osho के संस्पर्श से हुआ है, इसलिए ये नव संन्यास है। उनकी नज़र में संन्यासी वह है जो अपने घर, संसार, पत्नी और बच्चों के साथ रहकर पारिवारिक और सामाजिक जिम्मेदारियों को निभाते हुए ध्यान और सत्संग का जीवन जिए। उनकी दृष्टि में एक संन्यास एक है जो इस देश में हजारों वर्षों से प्रचलित है। Osho ने हजारों प्रवचन दिए। उनके प्रवचन पुस्तकों के रूप में और ऑडियो कैसेट तथा वीडियो कैसेट के रूप में उपलब्ध है। अपने क्रांतिकारी विचारों से उन्होंने लाखों अनुयायी और शिष्य बनाए। अत्यधिक कुशल वक्ता होते हुए इनके प्रवचनों की करीब 600 पुस्तकें हैं। संभोग से समाधि की ओर इनकी सबसे चर्चित और विवादास्पद पुस्तक है। इनके नाम से कई आश्रम चल रहे हैं। अमेरिका के लोगों की तो उनके प्रति अटूट भक्ति भावना थी। सन 1970 तक रजनीश के अनुयायी उन्हें आचार्य कहते थे, परंतु उसके बाद वे भगवान रजनीश हो गए। नाम के आगे भगवान शब्द जुड़ने के कारण उनकी काफी आलोचना हुई। उन्होंने अपनी सफाई में कहा कि भगवान शब्द का अर्थ ईश्वर नहीं है। प्रत्येक उस व्यक्ति को भगवान कहा जा सकता है जो उरानंद की अवस्था में पहुंच चुका है। 1960 के दशकों तक वे एक प्रमुख आध्यात्मिक गुरु बन गए थे और 1966 में उन्होंने अपने शिक्षक की नौकरी को छोड़कर खुद को पूर्ण रूप से आध्यात्मिकता के लिए समर्पित करने का निर्णय लिया। 1970 में उन्हें भारतीय प्रेस द्वारा सेक्स गुरु का नाम करार दिया। उन्नीस सौ उनसत्तर में Osho के अनुयायियों ने उनके नाम पर एक फाउंडेशन बनाया जिसका मुख्यालय मुंबई था। बाद में उसे पुणे के कोरेगांव पार्क में स्थानांतरित कर दिया गया। वह स्थान Osho इंटरनेशनल मेडिटेशन रिसोर्ट के नाम से जाना जाता है। 1980 में Osho अमेरिका चले गए और वहां सन्यासियों ने रजनीशपुरम की स्थापना की, लेकिन अमेरिका सरकार ने उनके कुछ एक शिष्यों को गैर कानूनी कार्यों के कारण उन्हें वहां से जाने पर विवश कर दिया।
उसके बाद आचार्य रजनीश भारत लौट आए और फिर यही उन्होंने अपने अनुयायियों को शिक्षा दी। हम इस चैनल के माध्यम से आपसे आग्रह करते हैं कि Osho जी के प्रवचनों को एक बार अवश्य सुनिएगा। 19 जनवरी 1990 को Osho जी ने अंतिम समाधि ले ली। उनके अनुयायियों को इस समाचार से काफी दुख हुआ। Osho तो चले गए, परंतु उनके द्वारा दिए ज्ञान की राह पर चलकर आज भी मानव जीवन को सफल बनाया जा सकता है। Osho जी के समाधि पर लिखा गया है, Osho never born, never died, only visited this planet Earth between the 11th of December 1931 to the 19th of January 1990.